दोस्तो नमस्कार, मैं आपका अपना Nagender Joya दोस्तो स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल Nagender Amulya में। दोस्तों आज की वीडियो इतनी इंपॉर्टेंट है, इतनी अहम है, प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें, स्किप ना करें, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में एक ऐसी बीमारी के बारे में हम बात कर रहे हैं जो अक्सर बढ़ती जा रही है। जी हाँ दोस्तों, ये लेडीज़ प्रॉब्लम है। आपने देखा होगा दोस्तों, कई लेडीज़ होती हैं जिनको झाइयाँ पड़ जाती हैं। जी हाँ दोस्तों, झाइयाँ पड़ने से क्या होता है, चेहरा बड़ा बेकार लगता है, उनको बड़ा बुरा बुरा सा लगता है और सामने वाला व्यक्ति भी देखता है तो काले काले धब्बे हो जाते हैं। इसमें क्या होता है दोस्तों, इस तरीके से यहाँ पे काला धब्बा हो जाता है, इस तरीके से हो जाता है, यहाँ पे झाइयाँ पड़ जाती हैं, चेहरे पे कहीं भी झाइयाँ पड़ने चालू हो जाती हैं। ये अधिकतर गांव वाले, गांव में जो रहते हैं लेडीज़, उनको होता है, लेकिन आजकल ये शहरों में भी पैर फंसाता जा रहा है। दोस्तों इतनी भयंकर बीमारी हो जाती है कि अगर हम इसका इलाज ना कर सकें तो ये हमारे चेहरे को बेकार कर देती है। दोस्तों झाइयाँ इतनी गंदी लगती हैं, हमें खुद को भी गंदा लगता है और सामने वाला व्यक्ति भी बात करते हुए कतराता है। खैर, अगर ये आपको बीमारी है इस तरीके की या आपके आस पड़ोस में किसी को है, तो मैं आज आपके लिए नुस्खे लेके आया हूँ कुछ घरेलू, जिसका यूज़ करके आप इन झाइयों से निजात पा सकते हैं। क्योंकि दोस्तों मुझे पता है आपने कई क्रीम्स यूज़ करी होंगी, कई लोशन लगाए होंगे, कई पेस्ट लगाए होंगे जिसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ होगा, आपने सिर्फ और सिर्फ पैसे बर्बाद किए होंगे। क्योंकि जो दोस्तों झाइयाँ का बहुत कम ट्रीटमेंट है क्रीम्स में। खैर, अगर ये प्रॉब्लम है तो आप घर बैठे इससे निजात पाएंगे। कैसे दोस्तों, कुछ नुस्खे हैं जिसको अपनाकर आप इन झाइयों से निजात पा सकते हैं। दोस्तों प्लीज़ वीडियो को शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों पहला जो नुस्खा है वो है दोस्तों जायफल, देखा होगा आपने। जी हाँ दोस्तों, जायफल, जायफल को घिसकर, किसमें घिसना है, दूध में। जी हाँ दोस्तों, जायफल को हल्के से दूध में इस तरीके से घिसें और पेस्ट बना लें। पेस्ट बनाने के बाद जहाँ पे भी आपके झाइयाँ हैं उधर अप्लाई कर दीजिए। आधे घंटे बाद मुंह को धो लीजिए। कुछ दिनों में देखेंगे आप ये जो झाइयाँ थी जड़ से समाप्त हो जाएंगी। और क्या कर सकते हैं दोस्तों, हल्दी, बेसन और चंदन, मुल्तानी मिट्टी, इनको समान मात्रा में आप ले लीजिए, थोड़ा थोड़ा थोड़ा, और इनका एक पेस्ट बना लीजिए। पेस्ट बनाने के बाद सेम जहाँ पे भी आपके झुर्रियाँ हैं वहाँ पर इसको अप्लाई कर दीजिए। कुछ दिनों बाद देखेंगे आपकी झाइयाँ जड़ से ख़त्म हो जाएंगी। और क्या कर सकते हैं दोस्तों, दोस्तों आपने देखा होगा मूली, जी हाँ दोस्तों, मूली, ताज़ी मूली और उसके हरे हरे पत्ते सुबह सुबह आप चबाना चालू कर दीजिए। जी हाँ दोस्तों, थोड़ा सा मूली खाइए और उसके जो हरे हरे पत्ते हैं वो चबाना चालू कर दीजिए। अब मूली का हल्का सा पेस्ट बनाइए, जहाँ पे भी झाइयाँ हैं वहाँ पे अप्लाई कर दीजिए। आधे घंटे के बाद गुनगुने पानी से चेहरे को साफ कर लीजिए, झाइयाँ गायब। और क्या नुस्खे हैं दोस्तों, आपने देखा होगा एलोवेरा। जी हाँ दोस्तों, एलोवेरा को ग्वार पाठा भी कहते हैं। ग्वार पाठा एलोवेरा का पेस्ट बनाइए, किसमें, दूध के अंदर, दूध में मिक्स कीजिए, उसका पेस्ट बनाइए और इस तरीके से जहाँ पे भी आपके झाइयाँ हैं चेहरे पे वहाँ पे अप्लाई कर दीजिए। 10 से 15 मिनट रखिए, हल्के हल्के हाथ से इसको बाद में मसाज कीजिए और चेहरे को धो लीजिए। बाद में हल्का सा नारियल तेल लगा सकते हैं चेहरे के ऊपर। और क्या नुस्खे हैं जिससे हम ये हटा सकते हैं अपनी झाइयाँ? दोस्तों बहुत ज़्यादा नुस्खे हैं, खैर अभी ज़्यादा पे हम बात नहीं करें, कुछ एक नुस्खे बताऊंगा जिसको आप अप्लाई करके अपनी झाइयों से निजात पा सकते हैं बहुत कम खर्चे में। दोस्तों हमारे घर में अदरक आती है, जी हाँ दोस्तों, अदरक को ले आइए, उसका इस तरीके से पेस्ट बनाइए। पेस्ट बनाने के बाद जहाँ पे भी झाइयाँ हैं वहाँ पे अप्लाई कर दीजिए। आधे घंटे के बाद, जी हाँ दोस्तों, आधा घंटा उसको अप्लाई करके रखिए। आधे घंटे के बाद हल्के गुनगुने पानी से इस तरीके से लीजिए, मसाज कीजिए, मुंह धोइए और हल्का सा नारियल तेल से अप्लाई कर दीजिए इस तरीके से। नारियल तेल रगड़ना नहीं है, बिल्कुल हल्का सा इस तरीके से अप्लाई करना है, पूरे चेहरे पे कर सकते हैं। इससे क्या है, आपकी झाइयाँ दूर हो जाएंगी। और क्या फ़ायदा है दोस्तों, देखो झाइयों का जो होना वो हमारे खान पीन पे भी डिपेंड करता है। जी हाँ दोस्तों, अगर हमारा खान पीन गलत है, हम ज़्यादा तला भुना खाते हैं, ज़्यादा मिर्च मसाले खाते हैं, खट्टे नमकीन इस तरीके की चीज़ें खाते हैं जो हमारे पेट को नुकसान करती है, तो आपको यकीनन झाइयाँ पड़ेंगी। अगर आपका पेट साफ है, आपका पित्त बिल्कुल शांत है, तो समझ लीजिए आपको झाइयाँ नहीं पड़ेंगी। तो उसी दिन से जब से ये आप अप्लाई करेंगे और जो चीज़ें मैंने बताई है, तो उसी दिन से आप अपने ये खट्टी चीज़ें, नमकीन, मिर्च मसाले बहुत कम कर दीजिए या हो सके तो छोड़ दीजिए कुछ दिन के लिए, उसके बाद आप खा सकते हैं। और दोस्तों पानी, जी हाँ दोस्तों, पानी सबसे महत्वपूर्ण है। पानी आपको भरपूर पीना है। तरल पदार्थ, जी हाँ दोस्तों, तरल पदार्थ में क्या है, दही, दही का मट्ठा, दूध, जूस, इस तरीके की आपको चीज़ें लेनी है।
क्योंकि तरल पदार्थ आप लेंगे तो आपका ब्लड सर्कुलेशन तेज होगा, आपकी बॉडी में से जो गंदगी है, जो आपकी बॉडी के अंदर खून में गंदगी जमी हुई है, वो डिटॉक्सीफाई होएगी। और जो गंदगी डिटॉक्सीफाई हो जाएगी तो चेहरे पे चमक भी आ जाएगी और ये झाइयाँ वगैरह सब दूर हो जाएंगी। और क्या कर सकते हैं दोस्तों, गुलाब जल में, जी हाँ दोस्तों, गुलाब जल में चंदन का पेस्ट अप्लाई कीजिए। इस तरीके से पेस्ट बना लीजिए थोड़ा सा और जहाँ पे भी आपके झाइयाँ लगा लीजिए, आधा घंटा अप्लाई कीजिए, धो लीजिए गुनगुने पानी से, फिर देखिएगा कुछ दिनों में झाइयाँ ख़त्म। तो दोस्तों ये कुछ नुस्खे थे जिसको आप अप्लाई करके इन झाइयों से घर बैठे निजात पा सकते हैं, बहुत कम खर्चे में। दोस्तों इन सारे नुस्खे में से एक नुस्खा आपको अपनाना है, कोई सा भी आप अपना लीजिए जो आपको सुटेबल लगता है कि हाँ भाई मैं ये कर सकता हूँ, उसको करिए। ये नहीं कि सारे नुस्खे आपने अपनाने। एक नुस्खा कीजिए, पानी भरपूर पीजिए, तरल पदार्थ लीजिए और तले भुने चीज़ों से दूर रहिए। फिर आप ये झाइयाँ जो थी इसको ख़त्म कर देंगे। और जीवन में, जी हाँ दोस्तों, जीवन में कभी भी आपको झाइयाँ नहीं पड़ेंगी, ये मेरी गारंटी है। और चेहरा इतना स्मार्ट हो जाएगा, इतना ब्यूटीफुल लगेंगे आप कि कमेंट्स करके बताएंगे। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, जानकारी अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ अपने तक ना रखें, प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें। और हाँ, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, फिर मिलूंगा आपसे किसी एक नए वीडियो पे, किसी एक नए टॉपिक पे। नमस्कार।